नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। नवरात्रि में माँ दुर्गा के प्रथम स्वरूप श्री शैलपुत्री जी की उपासना विधि और उनकी रोचक कथा। वंदे वांछित लाभाय चंद्राद्रिकृत शेखराम वृषारूढ़ा सुलाधराम शैलपुत्री यशस्विनीम। श्री दुर्गा जी का प्रथम स्वरूप श्री शैलपुत्री है। पर्वतराज हिमालय की पुत्री होने के कारण ये शैलपुत्री कहलाती है। नवरात्रि के प्रथम दिन इनकी पूजा और आराधना की जाती है। गिरिराज हिमालय की पुत्री होने के कारण भगवती का प्रथम स्वरूप शैलपुत्री का है, जिनकी आराधना से प्राणी सभी मनोवांछित फल प्राप्त कर लेता है। माँ शैलपुत्री दाहिने हाथ में त्रिशूल और बाएं हाथ में कमल का पुष्प धारण किए अपने वाहन वृषभ पर विराजमान होती है। नवरात्र के प्रथम दिन की उपासना में साधक अपने मन को मूलाधार चक्र में स्थित करते हैं। शैलपुत्री का पूजन करने से मूलाधार चक्र जागृत होता है और यहीं से योग साधना आरंभ होती है, जिससे अनेक प्रकार की शक्तियाँ प्राप्त होती है। माँ दुर्गा शक्ति की उपासना का पर्व शारदीय नवरात्र प्रतिपदा से नवमी तक सनातन काल से मनाया जाता रहा है। आदि शक्ति के हर रूप की नवरात्र के नौ दिनों में पूजा की जाती है, अतः इसे नवरात्र के नाम से जाना जाता है। सभी देवता, राक्षस, मनुष्य इनकी कृपा दृष्टि के लिए ललायित रहते हैं। यह हिंदू समाज का एक महत्वपूर्ण त्यौहार है, जिसका धार्मिक, आध्यात्मिक, नैतिक, सांसारिक इन चारों ही दृष्टिकोण से काफ़ी महत्व है। माता शैलपुत्री की कथा। एक बार प्रजापति दक्ष ने बहुत बड़ा यज्ञ किया। इसमें उन्होंने सारे देवताओं को अपना अपना यज्ञ भाग प्राप्त करने के लिए निमंत्रित किया, किंतु शंकर जी को उन्होंने इस यज्ञ में निमंत्रण नहीं दिया। सती ने जब सुना कि उनके पिता एक अत्यंत विशाल यज्ञ का अनुष्ठान कर रहे हैं, तब वहां जाने के लिए उनका मन विकल हो उठा। अपनी यह इच्छा उन्होंने शंकर जी को बताई। सारी बातों पर विचार करने के बाद उन्होंने कहा कि प्रजापति दक्ष किसी कारणवश हमसे रुष्ट है। अपने यज्ञ में उन्होंने सारे देवताओं को निमंत्रित किया है और उनके यज्ञ भाग भी उन्हें समर्पित किए हैं, किंतु हमें जानबूझकर नहीं बुलाया, कोई सूचना तक नहीं भेजी। ऐसी स्थिति में तुम्हारा वहां जाना किसी भी प्रकार से श्रेयकर नहीं होगा। शंकर जी के इस उपदेश को सती का प्रबोध नहीं हुआ। पिता का यज्ञ देखने और वहां जाकर माता और बहनों से मिलने की उनकी व्यग्रता किसी भी प्रकार से कम न हो सकी। उनका प्रबल आग्रह देखकर भगवान शंकर ने उन्हें वहां जाने की अनुमति दे दी। सती ने पिता के घर पहुंचकर देखा कि कोई भी उनसे आदर और प्रेम के साथ बातचीत नहीं कर रहा, सारे लोग मुंह फेरे हुए हैं। केवल उनकी माता ने स्नेह से उन्हें गले लगाया।
बहनों की बातों में व्यंग और उपहास के भाव भरे हुए थे। परिजनों के इस व्यवहार से उनके मन को बड़ा क्लेश हुआ। उन्होंने यह भी देखा कि वहाँ चतुर्दिक भगवान शंकर के प्रति तिरस्कार का भाव भरा हुआ है। दक्ष ने उनके प्रति कुछ अपमानजनक वचन भी कहे। यह सब देखकर सती का हृदय क्षोभ, ग्लानि और क्रोध से संतप्त हो उठा। उन्होंने सोचा, भगवान शंकर जी की बात न मान यहाँ आकर मैंने बहुत बड़ी गलती की है। वे अपने पति भगवान शंकर के इस अपमान को सह न सकी और उन्होंने अपने उस रूप को तत्क्षण वहीं योग अग्नि द्वारा जलाकर भस्म कर दिया। ब्रजपात के समान इस दारुण दुखद घटना को सुनकर शंकर जी ने क्रोधित होकर अपने गणों को भेजकर दक्ष के उस यज्ञ का पूर्णतः विध्वंस कर दिया। सती ने योग अग्नि द्वारा अपने शरीर को भस्म कर अगले जन्म में शैलराज हिमालय की पुत्री के रूप में जन्म लिया। इस बार वे शैलपुत्री के नाम से विख्यात हुई। पार्वती हेमवती भी उन्हीं के नाम है। उपनिषद की एक कथा के अनुसार इन्होंने ही हेमवती स्वरूप से देवताओं का गर्व भंजन किया था। माँ दुर्गा की पूजा विधि। माता दुर्गा को मातृशक्ति यानी स्नेह, करुणा और ममता का स्वरूप मानकर हम पूजते हैं। अतः इनकी पूजा में सभी तीर्थों, नदियों, समुद्रों, नवग्रहों, दिक्पालों, दिशाओं, नगर देवता, ग्राम देवता सहित सभी योगिनियों को भी आमंत्रित किया जाता है और कलश में उन्हें विराजने हेतु प्रार्थना सहित उनका आवाहन किया जाता है। कलश में सप्तमातृका यानी कि सात प्रकार की मिट्टी, सुपारी, मुद्रा सादर भेंट किया जाता है और पांच प्रकार के पल्लव से कलश को सुशोभित किया जाता है। इस कलश के नीचे सात प्रकार के अनाज और जौ बोए जाते हैं, जिन्हें दसवीं तिथि को काटा जाता है और इससे सभी देवी देवताओं की पूजा होती है। इसे जयंती कहते हैं, जिसे इस मंत्र के साथ अर्पित किया जाता है। जयंती मंगलाकाली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमस्तुते। इसी मंत्र से पुरोहित यजमान के परिवार के सभी सदस्यों के सिर पर जयंती डालकर सुख संपत्ति एवं आरोग्य का आशीर्वाद देते हैं। कलश स्थापना के बाद देवी का आवाहन किया जाता है कि हे माँ दुर्गा, हमने आपका स्वरूप जैसा सुना है उसी रूप में आपकी प्रतिमा बनवाई है। आप उसमें प्रवेश कर हमारी पूजा अर्चना को स्वीकार करें। देवी दुर्गा की प्रतिमा पूजा स्थल पर बीच में स्थापित की जाती है और उनके दोनों तरफ यानी दाईं ओर देवी महालक्ष्मी, गणेश जी और विजया नामक योगिनी की प्रतिमा या फिर सुपारी के रूप में उनकी स्थापना की जाती है। बाईं तरफ कार्तिकेय, देवी महासरस्वती और जया नाम की योगिनी रहती है और भगवान भोलेनाथ की भी पूजा की जाती है। प्रथम पूजन के दिन शैलपुत्री के रूप में भगवती दुर्गा दुर्गति नाशने की पूजा फूल, अक्षत, रोली, चंदन, नैवेद्य आदि से होती है। माँ का प्रिय भोग है दूध से बनी मिठाइयाँ माँ का प्रिय भोग है। इस दिन आप बतासा या फिर मिश्री का भोग भी लगा सकते हैं। भूमि, भवन, वाहन की प्राप्ति हेतु नवरात्र के प्रथम दिवस के उपाय। संपूर्ण प्रयासों के बावजूद भी भूमि, भवन, वाहन की प्राप्ति नहीं हो रही है तो नवरात्रि के पहले दिन रात्रि में आठ बजे के बाद चौकी पर लाल कपड़ा बिछाकर उस पर दुर्गा जी का यंत्र स्थापित करें और इसके बाद एक लौंग, एक गोमती चक्र, एक साबुत सुपारी, एक लाल चंदन का टुकड़ा, एक रक्त गुंजा, इन समस्त सामग्रियों को एक पानी से भरे लोटे में रख दे। घी का दीपक जलाए, तीन माला ओम ह्रीं फट की करे और एक माला एम ह्रीं क्लीं चामुंडायै विच्चे शैलपुत्री देव्यै नमः की जाप करे। प्रत्येक माला के बाद लोटे पर एक फूंक मारे और फिर उस लोटे के जल को पीपल के वृक्ष में चढ़ा दे। उस लौंग और सुपारी को भी वही मिट्टी में दबा दे। लाल चंदन का टुकड़ा और रक्त गुंजा का अपने ऊपर से उसार कर बहते पानी में बहा दे। इससे भूमि भवन की प्राप्ति होती है। इस उपाय से भूमि और भवन की प्राप्ति होती है। यदि अनावश्यक रूप से कोर्ट कचहरी के मामले परेशान कर रहे हैं तो हर रोज चालीस दिनों तक 108 मोगरे के पुष्प ओम ह्रीं श्रीं क्रीं शैलपुत्र्यै नमः मंत्र का जाप करते हुए माता को अर्पण करें। पूजन के बाद श्री दुर्गा सप्तशती का पाठ और नवान्न मंत्र ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडायै विच्चे का यथासंभव जाप अवश्य करें। माँ शैलपुत्री की आरती। शैलपुत्री माँ बैल सवार करे देवता जय जयकार। शिव शंकर की प्रिय भवानी तेरी महिमा किसी न न जानी। पार्वती तू उमा कहलावे जो तुझे सुमरे सो सुख पावे। रिद्धि सिद्धि परवान करे तू दया करे धनवान करे तू। सोमवार को शिव संग प्यारी आरती तेरी जिसने उतारी। उनकी सगरी आस पुजा दो सगरे दुख तकलीफ मिटा दो। घी का सुंदर दीप जला के गोलागरी का भोग लगा के श्रद्धा भाव से मंत्र गाए प्रेम सहित फिर शीस झुकाए। जय गिरिराज किशोरी अम्बे शिव मुख चंद्र चकोरी अम्बे मनोकामना पूर्ण कर दो भक्त सदा सुख संपत्ति भर दो। तो बोलिए माँ शैलपुत्री की जय। दोस्तों, इसी प्रकार और भी रोचक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब करें। हमारे चैनल में विजिट करने के लिए धन्यवाद।